हे गाइस, आ गया है आपका होस्ट एंड दोस्त नीरज लेकर के एक महत्वपूर्ण टॉपिक को। साथियों आज हम सौर मंडल का पार्ट टू लेकर आए हैं, जिसमें हम महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानने वाले हैं। साथियों आपको जैसा कि पता होगा, ईवीएस पेपर वन की तैयारी मैं आपके लिए करा रहा हूं, जो कि आपके CTET जो आपका पाँच जुलाई को होने वाला है उसके लिए मैं तैयारी यहाँ पर आपके लिए करा रहा हूँ। साथियों ये टॉपिक आपके बहुत ही महत्वपूर्ण है और यहाँ से सभी एग्जाम में एक नंबर का साथियों प्रश्न हमेशा आता है। तो साथियों मोस्ट वेलकम है आप सभी भावी शिक्षकों और मेरे प्यारे भाई बहनों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Shree Guru academy पर, जहां हम करते हैं आपके सभी टीचिंग एग्जाम्स की फ्री तैयारी कराने का वादा। जी हाँ साथियों, चलते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले साथियों आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल के लिए पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल के लिए सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। और साथियों क्या है कि यदि आपके लिए पीडीएफ के फॉर्मेट में चाहिए ये सभी मैटर तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। इसका लिंक साथियों डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। फ्रेंड्स देखते हैं सबसे पहले प्रश्न को, क्या है कि सौर प्रणाली की खोज किसने की थी। ठीक है, सौर प्रणाली की खोज किसने की थी। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ये सौर मंडल का पार्ट टू हम आज लेकर के आए हैं और पार्ट वन में हमने क्या करी थी तो थ्योरी हमने कंप्लीट करी थी। तो उसी थ्योरी से संबंधित जो प्रश्न है वो मैं आपके लिए आज यहाँ पर करा रहा हूँ। जिस जिस किसी भाई बहन ने जो है अगर पार्ट वन नहीं देखा है तो आप पहले पार्ट वन देख लें और जिससे आपके ये सभी प्रश्न जो हैं क्लियर हो जाएंगे, सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो साथियों देखते हैं पहला प्रश्न क्या है, सौर मंडल प्रणाली की जो खोज है वो किसने की थी। ऑप्शन ए है गैलीलियो, बी है जे एल बेयर्ड और सी है कॉपरनिकस और डी है केपलर। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका कौन सा हो जाएगा आंसर, मैंने आपको बताया था कि सौर मंडल की जो प्रणाली है उसकी खोज कॉपरनिकस के द्वारा की गई थी। बी ऑप्शन, सी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है साथियों, चलते हैं अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं प्रश्न नंबर टू क्या है कि किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले आकाशीय पिंड को क्या कहते हैं। किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले जो आकाशीय पिंड हैं उनके लिए क्या कहा जाता है। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका आंसर। क्या इनके लिए ग्रह कहा जाता है या फिर उपग्रह कहा जाता है या फिर क्षुद्र ग्रह कहा जाता है या फिर डी सौर तारा इनके लिए कहा जाता है। फ्रेंड्स ये क्या है, बी ऑप्शन में उपग्रह है। ठीक है, उपग्रह। तो इनके लिए क्या कहा जाता है साथियों, जो यानी कि ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करते हैं उनके लिए क्या कहा जाता है, उपग्रह। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर। प्रश्न नंबर थ्री क्या है कि सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं। बताइए। ऑप्शन ए है आठ, बी है नौ, सी है दस और डी है तेरह। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कुल कितने ग्रह हैं, तो कुल आठ ग्रह सौर मंडल में हैं। ठीक है, और साथ ही मैं आपके लिए बता दूं, जिस किसी भाई बहन के लिए प्रैक्टिस करनी है तो वो हमारा जो है टेलीग्राम का जो डिस्कस ग्रुप है उसे ज्वाइन कर ले, क्योंकि वहां पर हम रात को नौ बजे रोजाना प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चन जो है कराते हैं। जैसा कि साथियों आपको पता होगा, रात आप जो है रात काफ़ी लोग आए थे लाइव, मज़ा आ गया था, है ना। तो आप भी साथियों आ सकते हैं और जो है चैनल के ज्वाइन करके आप इसका पूर्ण तरीके से जो है फ़ायदा उठा सकते हैं। ठीक है, चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर। क्या है कि अंतरिक्ष में कितने तारामंडल हैं? अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? ठीक है, ऑप्शन ए है 87, बी है 88, सी है 89 और डी है 90। बताइए साथियों क्या हो जाएगा आपका आंसर। कुल तो साथियों ये प्रश्न क्या है, आप इसे फैक्ट्री तरीके याद कर लें क्या है। तो 89 यहाँ पर आपका सही आंसर है। 89 क्या है, सौर मंडल में यानी कि अंतरिक्ष में क्या है, तारामंडल है। ठीक है, चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं प्रश्न नंबर फाइव। ठीक है साथियों, क्या है कि आज मैं यहाँ पर आपके लिए जो है ज़्यादा डीपली प्रश्नों के लिए नहीं बताऊंगा, क्योंकि ये सभी फैक्ट, सभी प्रश्न जो है मैंने पार्ट वन में करा दिए हैं। यदि आपके लिए डीपली इनके लिए चाहिए तो आप पार्ट वन देख लें। ठीक है, प्ले लिस्ट में आपके लिए मिल जाएगा। क्या है अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किनके बीच औसत दूरी, ठीक है, ये क्या साथी औसत दूरी को खगोलीय एकक कहा जाता है, किन किन के बीच की दूरी को? ऑप्शन ए है पृथ्वी तथा सूर्य की, बी है पृथ्वी चंद्रमा, सी है बृहस्पति सूर्य और डी है प्लूटो तथा सूर्य। साथियों ये भी मैंने आपके लिए कराया था। ठीक है, तो बताइए क्या हो जाएगा आपका आंसर। तो साथियों इसके लिए क्या कहा जाता है, जो किनके बीच में है औसत दूरी, जिसके लिए खगोलीय एकक कहा जाता है, यह दूरी है पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर सिक्स देखते हैं क्या है, सूर्य में काला धब्बा क्या है? फ्रेंड्स बताइए। फ्रेंड्स ये मैं बता दूं आपके लिए, ये इतने महत्वपूर्ण प्रश्न हैं कि जबरदस्त यहाँ से प्रश्न आपका जो है पूछा जाता है। ठीक है, तो आप इनके लिए याद कर लें, समझ लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्या है ऑप्शन ए, सूर्य में एक बड़ा काला भेद, बी है दिन के दौरान धब्बे ऊर्जा स्रोत होते हैं, सी है धब्बे बेस्थान हैं जो प्रकाश उत्सर्जित करने में असमर्थ हैं और डी है इनमें से कोई नहीं। बताइए फ्रेंड्स आंसर क्या हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था, यानी जो सूरज है अपना, तो सूर्य पर जो क्या है काले धब्बे हैं। ठीक है, काले धब्बे उस पर बने हुए हैं सूरज पर, तो उनसे साथियों प्रकाश का उत्सर्जन नहीं होता है, वो क्या है प्रकाश का उत्सर्जन करने में असमर्थ है। ठीक है, यानी आपका यहाँ पर सी आंसर सही हो जाएगा, सी फॉर चेन्नई। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पर, क्या है प्रश्न नंबर सेवन, सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना है? बताइए फ्रेंड्स। ऑप्शन ए है सेवेंटी वन परसेंट, बी है सिक्सटी वन परसेंट, सी है सेवेंटी फाइव परसेंट और डी है फिफ्टी फोर परसेंट। बताइए क्या हो जाएगा आंसर। तो साथियों क्या हाइड्रोजन का प्रतिशत आपको बताना है। आपको पता होगा साथियों, मैंने आपको बताया था, तो एच टू का प्रतिशत कितना है और हीलियम का प्रतिशत कितना है बताइए। तो एच टू है कितनी, सेवेंटी वन परसेंट, ठीक है, और हीलियम कितनी है तो twenty six point five percent helium है किस पर, सूर्य पर, ठीक है, और बाकी अन्य गैसें भी हैं। यानी सूर्य क्या है तो एक गैसों का गोला है, ठीक है, यानी यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, ए फॉर अमेरिका आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है। प्रश्न नंबर एट, निम्नलिखित में से कौन एक तारा है? ऑप्शन ए है चंद्रमा, बी है शुक्र, सी है पृथ्वी और डी है सूर्य। तो बताना साथियों आपके लिए तारा कौन सा है।
तो फ्रेंड्स बताइए क्या हो जाएगा यहाँ पर आंसर, पता होगा आपको चंद्रमा क्या है, तो चंद्रमा है एक उपग्रह, ठीक है। और शुक्र क्या है, ये एक ग्रह है, पृथ्वी हमारा एक ग्रह है, लेकिन जो सूर्य है वो ग्रह नहीं है, वो क्या है, वो है एक तारा, ठीक है। तारा यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा, यानी सूर्य आपका सही आंसर हो जाएगा। तारा क्या है, सूर्य एक तारा है, ठीक है। डी फॉर डेनमार्क आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एट प्रश्न का, ठीक है। चलते हैं प्रश्न नंबर नाइन पर, देख लेते हैं प्रश्न नंबर नाइन क्या है। तो सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा तत्व बहुतायत में जो है पाया जाता है? ऑप्शन ए है हीलियम, बी है नियॉन, सी है आर्गन और डी है ऑक्सीजन। बताइए साथी क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो सबसे ज्यादा मात्रा में क्या है, हाइड्रोजन। दूसरे नंबर पर क्या है, हीलियम, ठीक है, मैंने आपको बताया है ना। तो दूसरी बहुतायत आपके लिए यहाँ पर बताना, ठीक है, क्या हाइड्रोजन के अलावा देखिए है ना, तो दूसरी कौन सी है, वो हीलियम है, ठीक है। और ऑक्सीजन का तो नाम निशान ही नहीं है सूरज पर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर आंसर, आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, ए फॉर अमेरिका, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर टेन देख लेते हैं। क्या है कि सूर्य का प्रकाश धरती तक पहुंचने में कितने मिनट लगते हैं? ऑप्शन ए है 8.3 मिनट, बी है 7.3 मिनट और सी है 9.4 मिनट और डी है 10 मिनट। बताइए साथियों क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर आंसर। तो साथियों आपको पता होगा सूरज का प्रकाश, ठीक है, यानी कि जो ये अपना सन है, ये अपनी अर्थ है, यहाँ से जो सूरज का प्रकाश यहाँ तक आता है तो उसे समय कितना लगता है, कितना लगता है साथियों, 8.3 मिनट का समय जो है लगता है, ठीक है, 8.3 मिनट का, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो साथियों चलते हैं अगले प्रश्न पर, क्या है, सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है, ठीक है। ऑप्शन ए है बुध, बी है बृहस्पति और सी है शुक्र और डी है मंगल। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर यहाँ पर। तो फ्रेंड्स यानी कि आपको क्रम बताना है, क्रम आपको याद होगा, मैंने आपको बताया था कौन कौन से थे, तो बुध पहले नंबर पर सूर्य के सबसे पास में, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, मंगल, फिर बृहस्पति, शनि, फिर अरुण और फिर वरुण। ये जो है क्रम है सूर्य से दूरी के अनुसार, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स क्या है, आप इसके लिए मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपको अगर इसकी ट्रिक चाहिए तो मैं अगले वीडियो में इसकी ट्रिक लेकर आ जाऊंगा कि क्रम से ग्रहों को याद कैसे करें और साथ ही साथ जो आकार के अनुसार ग्रह हैं उनके लिए याद कैसे करें, ट्रिक लेकर के आऊंगा, ठीक है, बता देना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सबसे पास कौन सा है, तो मैंने बताया अभी आपको, यानी सूरज, और सूरज के सबसे पास में है बुध, ठीक है, बुध नाम का ग्रह सूरज के सबसे पास में है। आपका यहाँ पर आंसर ए हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं क्या है, कौन सा ग्रह सूर्य की परिक्रमा अट्ठासी दिनों में पूरी करता है? ऑप्शन ए है बुध, बी है शनि, सी है बृहस्पति और डी है मंगल। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर आंसर।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? अट्ठासी दिन में। अट्ठासी दिन वो भी क्या है, सबसे कम है, यानी सबसे कम दिनों में चक्कर कौन लगाता है, और वो अट्ठासी दिन है, वो है आपका बुध ग्रह, ठीक है। बुध ग्रह सबसे कम समय अट्ठासी दिन में सूरज का एक चक्कर पूरा कर लेता है, जबकि हमारी पृथ्वी को तीन सौ पैंसठ दिन लगते हैं, ठीक है। चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है। निम्नलिखित में से कौन से ग्रह के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं हैं? यानी जो है ऐसे कौन कौन से उपग्रह हैं जिनके चारों तरफ कोई भी उपग्रह नेचुरल जो सैटेलाइट है वो नहीं घूमते हैं। ऑप्शन ए है मंगल शुक्र, बी है बुध तथा शुक्र, और क्या है साथियों ये सी हो जाएगा, सी क्या है मंगल तथा बुध, और डी हो जाएगा वरुण तथा प्लूटो। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर। तो फ्रेंड्स मैंने आपके लिए यहाँ पर क्या बताया था उस वीडियो में कि जो हमारा सूर्य है, ठीक है, और उसके बाद दो ग्रह हैं, कौन कौन से, बुध और फिर उसके बाद शुक्र, ठीक है। ये दोनों ग्रह जो हैं सूरज के सबसे पास में, इन दोनों के कोई भी साथियों उपग्रह नहीं है। तो आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा कौन सा, बी, ठीक है, बी फॉर बॉम्बे आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है कि किस ग्रह को इवनिंग स्टार कहा जाता है। ऑप्शन ए है मंगल, बी है शुक्र, सी है पृथ्वी और डी है बुध ग्रह। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका आंसर। तो फ्रेंड्स इवनिंग स्टार है ना, और इसके लिए हिंदी में बोलें तो क्या बोलेंगे, सांझ का तारा, और इसी के लिए कहा जाता है भोर का तारा या फिर मॉर्निंग स्टार। कौन सा ग्रह है वो, तो वो ग्रह है आपका शुक्र, ठीक है। शुक्र ग्रह के लिए इवनिंग स्टार, मॉर्निंग स्टार, सांझ का तारा, भोर का तारा, पृथ्वी की सिस्टर, ये सभी साथियों इसके नाम हैं शुक्र के साथ। और साथ ही साथ सब सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है, तो वो भी आपका शुक्र ग्रह है, ठीक है। चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर, देखते हैं क्या है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? ऑप्शन ए है बुध, बी है शुक्र और सी है पृथ्वी, डी है मंगल। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका यानी देखो सबसे कम समय में आपके लिए यहाँ पर बताना है, ठीक है। और मैंने आपको बताया कि 88 डेज जो है किसके, बुध के, वो सबसे कम है, वो सबसे कम समय में सूरज का एक चक्कर पूरा कर लेता है। आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, ए फॉर अमेरिका यहाँ पर आंसर राइट हो जाने वाला है। टोटल साथियों इस वीडियो में हम थर्टी प्रश्न देखेंगे, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट है सभी प्रश्न के लिए मैं लेकर के आया हूँ। यहाँ पर क्या है अगला प्रश्न, सौर मंडल का कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? ऑप्शन ए है बुध, बी है मंगल, सी है वीनस और डी है प्लूटो। फ्रेंड्स बताइए यहाँ पर क्या हो जाएगा यहाँ पर आंसर। तो फ्रेंड्स क्या वीनस, वीनस के लिए क्या बोलते हैं, शुक्र, ठीक है, शुक्र के लिए वीनस बोलते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स पृथ्वी जितना बड़ा कौन सा है, तो वो है आपका वीनस, ठीक है, वीनस यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से किसे ब्लू प्लेनेट कहा जाता है? ब्लू प्लेनेट मतलब नीला ग्रह, ठीक है, नीला ग्रह किसके लिए कहा जाता है? बताइए फ्रेंड्स आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन ए है शनि, बी है पृथ्वी, सी है सी है बृहस्पति, बी है आपका कौन सा पृथ्वी और डी है आपका मंगल। फ्रेंड्स बताइए आंसर क्या हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका क्या नीला ग्रह आपको सबको पता ही होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। केवल हमारी पृथ्वी है जो नीला ग्रह है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी पर पानी की मात्रा सर्वाधिक है और पानी ज़्यादा होने के कारण पृथ्वी जो है अंतरिक्ष से हमें नीला ग्रह दिखाई पड़ता है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है। सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन सा है? फ्रेंड्स बताइए आंसर क्या हो जाएगा। सबसे तेज गति से, अभी तक आपने देखा सबसे कम समय और सर्वाधिक तेज गति का मतलब क्या है, इस तरीके से आप देखेंगे तो जैसे ये है हमारा सन और ये है कोई ग्रह जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, तो सबसे तेज यानी इस जो पथ पर सबसे तेजी से कौन सा ग्रह घूमता है, ये आपके लिए बताना है। ऑप्शन ए है बुध, बी है पृथ्वी, सी है बृहस्पति और डी है शनि। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर आंसर। तो फ्रेंड्स क्या है, आप देख रहे होंगे यहाँ थोड़ी बहुत ये है मिसप्रिंट है, आप उसे एडजस्ट कर लेंगे। ठीक है, बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर आंसर। तो हो जाएगा आपका बुध ग्रह। ठीक है, ए आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। जितना भी साथियों अगर तेज गति की बात आती है, कम समय की बात आती है और सूरज के सर्वाधिक नजदीक कौन सा, तो वो सबके आंसर आपका बुध ग्रह हो जाता है। पृथ्वी के भ्रमण की गति क्या है? पृथ्वी के भ्रमण की गति क्या है? ऑप्शन ए है 27 किलोमीटर प्रति मिनट, बी है 31 किलोमीटर प्रति मिनट और सी है 25 किलोमीटर प्रति मिनट, डी है उनतालीस दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति मिनट। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर आंसर। तो भ्रमण की गति आपको बताना है और मैंने आपको बताया था, क्या बताया था कि 27 किलोमीटर पर मिनट क्या है, पृथ्वी की भ्रमण गति है। ठीक है, चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर। यानी पृथ्वी क्या है जो रोटेट जो करती है जिस गति से, है ना, अपनी अक्ष पर घूमती है, वो गति कितनी है आपकी 27 किलोमीटर प्रति मिनट। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है, पृथ्वी अपनी अक्ष पर घूमती है किस तरीके से, बताइए। क्या पूरब से पश्चिम या पश्चिम से पूरब या उत्तर से दक्षिण या फिर दक्षिण से उत्तर? बताइए फ्रेंड्स आंसर क्या हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एक चीज याद रखेंगे क्या, तो आपको पता होगा पप्पू, ठीक है, और आपको यही पता होगा कि पप्पू हमारे देश में किसके लिए जाना जाता है, आप समझ गए होंगे, सारा आपके लिए काफी है। ठीक है, ये एक शब्द आप याद रखेंगे जब पृथ्वी के अक्ष पर घूमने की बात आएगी तो, ठीक है, पप्पू, तो इसमें पा से हो जाएगा आपका पश्चिम और पू से हो जाएगा आपका पूरब। ठीक है, पा से हो जाएगा पश्चिम और पू से हो जाएगा पूरब, यानी पृथ्वी किस तरीके से घूमती है आपकी, पश्चिम से पूरब। ठीक है, यानी बी ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। क्या याद रखेंगे आप, पप्पू। जब पृथ्वी की अक्ष पर घूमने की बात आएगी आपके माइंड में आएगा पप्पू शब्द और पप्पू से आप जो है रिलेट कर लेंगे। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पर। क्या है, सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? ऑप्शन ए है बृहस्पति, बी है मंगल, सी है शुक्र और डी है बुध ग्रह। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका आंसर।
तो क्या बताना है आपके लिए? सर्वाधिक चमकीला ग्रह आपको बताना है, ठीक है। मैंने बताया था आपके लिए, यानी कि क्या बताया था, जिसका टेम्परेचर सबसे ज़्यादा है, ठीक है, वो ही ग्रह सर्वाधिक चमकीला भी है। और सर्वाधिक ता-, तापमान कौन से ग्रह का है? तो आपके शुक्र ग्रह का सर्वाधिक तापमान है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सर्वाधिक चमकीला कौन सा है? शुक्र ग्रह, ठीक है। अगले प्रश्न को देख लेते हैं क्या है। पृथ्वी स्थित है कहाँ पर? ऑप्शन ए है शुक्र एवं मंगल के मध्य, बी है मंगल एवं बृहस्पति के मध्य, सी है शुक्र एवं बृहस्पति के मध्य और डी है बुध एवं शुक्र के मध्य में। बताइए फ्रेंड्स आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो पृथ्वी कहाँ है अगर हम देखें तो सबसे पहले आता है हमारा बुध ग्रह, ठीक है, फिर उसके बाद शुक्र ग्रह और फिर हमारी पृथ्वी, ठीक है, फिर आता है आपका मंगल और फिर आती है आपकी बृहस्पति, ठीक है। यानी ये कौन सा है आपका? ये है शुक्र और ये है मंगल, ठीक है, और ये है हमारी अर्थ। तो ये कहाँ पर आई? यानी शुक्र और मंगल के मध्य में ये आपकी जो है आई, ठीक है। यानी यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका कौन सा? ए ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। यानी शुक्र और मंगल के बीच में हमारी पृथ्वी है, ठीक है। अब चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। सूर्य एवं पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी होती है कितनी तारीख को, वो आपको बताना है। ऑप्शन ए है 22 दिसंबर को, बी है 21 जून को, सी है 22 सितंबर को और डी है 3 जनवरी को। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका आंसर। तो फ्रेंड्स आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, तो बताइए, यानी कि 3 जनवरी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मैंने आपको बताया था। और वो उस घटना के लिए क्या बोलते हैं, तो उस घटना के लिए बोलते हैं हम उपसौर के नाम से, ठीक है, उपसौर, यानी कि जब पृथ्वी सूरज के सर्वाधिक नज़दीक होती है उस घटना के लिए हम बोलते हैं उपसौर। और मैंने याद कराया था आपके लिए किस तरीके से, उप में देखिए आप जो ऊ है वो 3 की तरह है, ठीक है, और 3 से आप 3 के लिए रिलेट करेंगे और इजीली आपके लिए ये याद हो जाएगा, ठीक है। उपसौर कब होता है, तो 3 जनवरी को, ठीक है। चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर। अब देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है कि पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर कब होती है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है 30 जनवरी को, बी है 22 दिसंबर को, सी है 22 सितंबर को, डी है 4 जुलाई को। बताइए फ्रेंड्स अपना जो पिछला प्रश्न था उसका आंसर क्या था, 3 जनवरी। तो इसका आंसर मैंने आपको बताया था, आप रिलेट करेंगे। और साथियों क्या है, मैंने आपको ये भी बताया था कि आप जो है इस घटना के लिए याद रखेंगे, जब सूरज के सर्वाधिक नज़दीक, सर्वाधिक दूरी पर होती है पृथ्वी, उस घटना के लिए क्या बोलते हैं, तो उस घटना के लिए हम अपसौर के नाम से जानते हैं, ठीक है, अपसौर के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इस ये कब होती है, तो ये होती है आपकी 4 जुलाई को, ठीक है, 4 जुलाई को ये घटना होती है। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है, बताइए फ्रेंड्स। ऑप्शन ए है बुध ग्रह, सी बी है शुक्र, सी है मंगल और डी है आपका पृथ्वी, ठीक है।
तो सर्वाधिक गर्म ग्रह आपके लिए बताना है। बताइए फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था अभी, यानी जो सर्वाधिक चमकीला है, जो पृथ्वी की भगनी है, जो इवनिंग स्टार है, जो मॉर्निंग स्टार है, वो ही क्या है, सर्वाधिक चमकीला भी है, ठीक है, और सर्वाधिक गर्म भी है। तो वो कौन सा है आपका? शुक्र आपका, ठीक है, शुक्र आपका वो ग्रह है, ठीक है। चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं क्या है। प्रश्न नंबर छब्बीस क्या है, पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है कितने समय में, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है तेईस घंटे इक्यावन मिनट बारह सेकंड, बी है तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड, सी है तेईस घंटे छप्पन मिनट बारह सेकंड और डी है चौबीस घंटे ग्यारह मिनट उनचास सेकंड। बताइए फ्रेंड्स आंसर। तो पृथ्वी कितने समय में घूमती है? तो पृथ्वी घूमती है आपकी तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड में, ठीक है। ये पृथ्वी अपना एक चक्कर जो है लगाती है। चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन से ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह हैं? ऑप्शन ए है बृहस्पति, बी है मंगल, सी है शनि और डी है शुक्र। बताइए फ्रेंड्स आंसर। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि कौन सा ग्रह है, तो वो ग्रह अब तक जो इससे पहले था वो था बृहस्पति, लेकिन अब जो करंट में है वो है आपका शनि, यानी शनि के सर्वाधिक उपग्रह अब जो साथियों हो गए हैं। और कितने हैं वो? 82, ठीक है, 82। और बृहस्पति कहाँ पर रह गया? तो बृहस्पति रह गया 79 पर, ठीक है। और शनि के कितने हो गए? तो 82 शनि के उपग्रह हो गए। चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर, क्या है सौर मंडल का दूसरा बड़ा ग्रह कौन सा है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है अरुण, बी है वरुण और सी है शनि, डी है पृथ्वी। दूसरा बड़ा ग्रह आपके लिए बताना है, ठीक है, आकार के अनुसार दूसरे नंबर पर कौन सा आएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा जो बृहस्पति है वो सबसे बड़ा है, ठीक है, बृहस्पति आपका सबसे बड़ा है और बृहस्पति के बाद में नाम आता है आपके शनि का, ठीक है, शनि का नाम दूसरे नंबर पर आता है, जिसके जो है सर्वाधिक उपग्रह हैं। तो आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी फॉर चेन्नई, ठीक है। चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं क्या है, शनि के ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है टाइ, टाइटन, बी है एटलस, सी है टेलेस्टो और डी है लापेटस, ठीक है, ये आपको बताना है। आंसर क्या हो जाएगा बताइए। तो शनि का सबसे बड़ा उपग्रह आपको बताना है कौन सा है, तो वो टाइटन, ठीक है, टाइटन ये हो जाएगा, जो कि सौर मंडल का दूसरा बड़ा उपग्रह है, ठीक है, सौर मंडल का दूसरा बड़ा उपग्रह है और शनि का सर्वाधिक बड़ा उपग्रह कौन सा है, टाइटन, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर, जो कि लास्ट प्रश्न है हमारी वीडियो का, क्या है, निम्नलिखित में से किस उपग्रह के चारों ओर स्पष्ट वलय हैं? ऑप्शन ए है यूरेनस, बी है बृहस्पति और सी है शनि, डी है मंगल, ठीक है। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर आंसर आपका, सॉरी गाइस, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा आंसर, क्या है, कि स्पष्ट वलय किसके चारों तरफ हैं, तो वो शनि के चारों तरफ हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम इतने ही प्रश्न करेंगे और इसके जो कुछ इंपोर्टेंट थोड़े से प्रश्न और बचे हैं उनके लिए मैं क्या है आपके लिए टेस्ट में देने वाला हूँ। जो हमारा 9 बजे टेलीग्राम पर आपका टेस्ट होता है उसमें मैं आपके लिए दूंगा, तो आप जो है साथियों प्रैक्टिस कर लें इन क्वेश्चन की, और जो पिछला वीडियो है हमारा उनसे, और जो है आप 9 बजे जो है तैयार रहेंगे टेस्ट के लिए, जहां पर साथियों पता है आपके लिए खूब अपना जो है मजा करते हैं। ठीक है, और साथ ही साथ टेस्ट भी करते हैं। तो साथियों 9 बजे आना ना भूलिएगा। तो साथियों चलते हैं इस वीडियो में बस इतना ही, और मिलते हैं अगली वीडियो में। मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और तैयारी के लिए करते रहिए। आपका CTET जुलाई जो है 5 जुलाई को होने वाला है, उसकी पूरी संभावना है, क्योंकि उसकी एग्जाम डेट जो है अभी तक चेंज नहीं की गई है। साथियों चलते हैं, बस खत्म करते हैं यहीं पर।